आज मैं आपको एक ऐसी खतरनाक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप सभी को क्या करके रहना है वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन फ़िलहाल आप इस एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल जान लेना, क्योंकि इससे ज़्यादा खतरनाक एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे आपके लिए कोई और नहीं है। तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल में इस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं। जैसे ही मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूं तो इस एप्लीकेशन के ऊपर लिखा हुआ है कॉल हिस्ट्री, और यहाँ पे जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, get call history of any number, समझ रहे हो, किसी भी नंबर का कॉल हिस्ट्री ये एप्लीकेशन देने का दावा करती है। और जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे लिख दिया कि enter the number which you want to get call history. यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंडिया सेलेक्टेड है और यहाँ पे आपको इंडिया का नंबर एंटर करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं एक इंडिया का नंबर एंटर कर देता हूँ। ठीक है, मैंने इंडिया का नंबर एंटर कर दिया है, देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं। तो जैसे ही सबमिट के ऊपर क्लिक किया तो देख सकते हैं कि यहाँ पे ये कह दिया कि अब आप अपना मेल आईडी डालो, जहाँ पे हम आपको कॉल हिस्ट्री ईमेल करेंगे इस नंबर का। तो यहाँ पे हम ईमेल आईडी डाल देते हैं। ये देखिए ईमेल आईडी हमने डाल दिया। यहाँ पे हम सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आप सभी को चार ऑप्शन दिए गए हैं कि आप क्या-क्या चाहते हो, get history, WhatsApp history, SMS history या ऑल हिस्ट्री। तो हम तो फिलहाल यहाँ पे कॉल हिस्ट्री के बारे में ही इंटरेस्टेड है, तो इसके ऊपर हमने क्लिक किया। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि ऊपर में बैनर चल रहा है कि इस नंबर वाले ने एक मिनट पहले अपना व्हाट्सअप हिस्ट्री निकाला है, इस नंबर वाले ने पाँच मिनट पहले अपना एसएमएस हिस्ट्री निकाला है। और यहाँ पे आपको एविडेंस चल रहा है, आपको प्रूफ दिखाया जा रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे ऑफर लगा हुआ है कि सिल्वर पैकेज लेना है, ब्रॉन्ज पैकेज लेना है या फिर गोल्ड पैकेज लेना है। तो यहाँ पे आपको ऑफर ही ऑफर है। तो यहाँ पे आपको हिस्ट्री नहीं मिलेगा, पहले आपको पैकेज खरीदना है। तो यहाँ पे हम पैकेज को क्लिक करते हैं और आपको यहाँ पे आठ सौ अठहत्तर रुपये पे करना है, जिसके बाद ये आपको लूट लेंगे। आपको कॉल हिस्ट्री मिलेगा नहीं मिलेगा उसका कोई मतलब नहीं, पहले इनको पेमेंट चाहिए। देख सकते हैं कि यहाँ पे पेटीएम से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग और ये सब लेके क्या करेंगे इसका, उसका भी कोई गारंटी नहीं है। तो अगर आप सभी प्ले स्टोर से इस तरीके का एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इस्तेमाल करते हो, इंस्टॉल करते हो, तो भाई जरा बच के रहना। इन सभी तरीके के एप्लीकेशन जो होती है वो आपको लूटने के लिए बनाई गई है, इसका कोई मतलब नहीं है। ये आपको यहाँ पे प्रूफ के तौर पे दिखाया जा रहा है कि ये इसने इसने ये ये काम कर लिया है, लेकिन किसी ने भी कुछ नहीं किया है। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि किसी भी नंबर का डिटेल आप आसानी से नहीं निकाल सकते हैं। वही निकाल सकता है जिसका वो मोबाइल नंबर है, नहीं तो ऐसे तो पूरी दुनिया का कॉल हिस्ट्री कोई भी निकाल सकता था। जिसका ये नंबर है वही अपना हिस्ट्री अपने उस कंपनी के ऐप से या फिर उसके जो मेथड हैं, जैसे कि एयरटेल का आपको मैसेज करना पड़ता है, जियो का आपको माई जियो ऐप से निकालना पड़ता है और वोडाफोन का भी वही सिस्टम है। तो जब तक वो ऑनर खुद से अपनी कॉल हिस्ट्री नहीं निकालेगा तब तक कोई और उसका कॉल हिस्ट्री नहीं निकाल सकता है। अगर आप सभी इस वीडियो के माध्यम से कुछ अवेयर हुए होंगे, कुछ अपने पैसे बचाए होंगे, तो ज़रूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, नहीं तो ऐसे नंबर डाल के किसी का भी कॉल हिस्ट्री नहीं निकलता है। एक बात बताऊं, ये नंबर मेरा भी नहीं है, ऐसे ही अंधेरी नंबर डाल दिया हूँ। ये नंबर लगेगा कि नहीं लगेगा कोई मतलब नहीं। ये जो मैंने मेल आईडी डाला था tech F D Z at the rate Gmail dot com, ये मेरा भी नहीं है। इसको ये भी पता नहीं है कि ये मेल आईडी सही है या गलत है, समझ रहे हो ना। तो ये सिचुएशन है। तो बाकी आपके ऊपर निर्भर करता है। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको नीचे दे दिया हूँ, आप इसको बढ़िया से देख लेना, अगर हो सके तो इसे रिपोर्ट भी कर देना और इस तरीके के एप्लीकेशन से आप बचना ताकि आगे आपका कोई ऐसा पत्ता ना काट सके। और इस तरीके का एप्लीकेशन मैंने आपको कहा था ना शुरू में कि ये खतरनाक एप्लीकेशन है, इससे आपको सतर्क रहना है, सतर्क रहना है, सावधान रहना है, बच के रहना है। ऐसी कोई भी एप्लीकेशन नहीं है प्ले स्टोर में जिससे कि आपको एकदम डायरेक्ट नंबर डालकर आपको किसी का भी कॉल हिस्ट्री मिल जाए। वो ही निकाल सकता है जिसका वो फ़ोन नंबर है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को अभी तक ऑन नहीं किए हो तो जल्दी से ऑन कर लीजिएगा।